फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल PHARMA MCQ में। आज की इस वीडियो में कुछ MCQs discuss करेंगे और ये MCQs हैं आपके सभी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। असम में डीएचएस का फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम है, एमपी में एचएम nhm का जो फार्मासिस्ट का एग्ज़ाम होगा, ठीक है, और भी आपके जितने भी फार्मा कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होने हैं, तो ये MCQs जो है सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। किसी भी फार्मा एग्जाम्स की आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, चैनल पर नए हैं, आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि जो आने वाले वीडियोस होते हैं उनका नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। ओके, स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन है आपका टिटेनस इज, तो टिटेनस क्या है? देखिए fungal infection, viral infection, bacterial infection और प्रोटोजोन इन्फेक्शन, ठीक है। तो टिटेनस जो है किस टाइप का इन्फेक्शन है, मतलब किसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म जो होता है वो क्या है? एक फंगस है, वायरस है, बैक्टीरिया है, प्रोटोजोआ है। तो टिटेनस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है क्लोस्ट्रीडियम टिटैनी जो होता है, ठीक है। तो आपका वो क्या होता है, एक बैक्टीरिया होता है ना, तो ये बैक्टीरियल इन्फेक्शन में आ जाएगा। ऑप्शन जो है आपका थ्री राइट हो जाएगा। इस टाइप से क्वेश्चन आते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि वायरल, जैसे वायरल डिजीज़ कौन कौन सी है, बैक्टीरियल डिजीज़ कौन सी है। ओके, तो डिजीज़ और उनके जो डिजीज़ और उनके जो पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म है उनका मैंने वीडियो बना दिया है, ठीक है, बनाया हुआ है, अपलोड किया हुआ है चैनल पे, आप लोग देख लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका gram staining crystal violet stains which part of bacteria cell, cell membrane, cell wall, nucleus, endospore, ठीक है। जो ग्राम स्टेनिंग होती है, ठीक है, उसमें जो क्रिस्टल वॉलेट यूज़ करते हैं, ठीक है, क्रिस्टल वॉलेट जो होता है प्राइमरी स्टेन होती है ग्राम स्टेनिंग में, ओके, तो उसमें जो प्राइमरी स्टेन होती है, ठीक है, तो वो बैक्टीरियल सेल के कौन से पार्ट को स्टेन करती है आपसे पूछा है, ठीक है। तो आप ऑप्शन आपने देख लिया, तो इसका आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन जो है टू हो जाएगा, cell wall. Okay, question next है वैसीसिनोन केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स ऑफ वसका। वसका जो होता है क्विनाजोलिन अल्कलॉइड्स में आपका वसका आता है, किसमें आता है? क्विनाजोलिन अल्कलॉइड्स में आता है वसका, जिसका सोर्स होता है एदतोड़ा वसिका, जिसका सोर्स होता है एकेंथेसी फैमिली होती है, इसके अंदर वैसीसिनोन इसका केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स होता है। क्या होता है? केमिकल कॉन्स्टिट्यूएंट्स होता है इसका। ओके, तो ये पूछा आपसे जो वैसीसिनोन है जो वसका में प्रेजेंट होता है, एग्जर्ट विच इफेक्ट, तो कौन सा इफेक्ट है इसका? देखिए anti diarrhoeal, anti hypertensive, anti malaria, bronchodilator, ठीक है। तो आपको पता है जो वसका जो है हम क्या पढ़ते हैं, ये एक तो एक्सपेक्टोरेंट पढ़ते हैं, एक्सपेक्टोरेंट होता है, है ना। तो आपका इसका जो आंसर है वैसीसिनोन जो होता है ये आपका ब्रोंकोडाइलेटर होता है, ऑप्शन फोर हो जाएगा ब्रोंकोडाइलेटर। ओके, Next in the human body fats are stored in the, ठीक है, बॉडी में जो फैट्स होती हैं वो कहाँ स्टोर होती हैं? एडिपोज टिश्यू, लीवर, एपिथेलियम या एपिथेलियम या एपिडर्मिस, ठीक है। जो फैट्स होती हैं वो एडिपोज टिश्यू में स्टोर होती हैं, ऑप्शन जो है वन राइट हो जाएगा। जैसे एंजाइम्स आते देखिए प्रोटीन्स, कार्बोहाइड्रेट्स, स्टेरॉइड्स या लिपिड्स। तो एंजाइम्स क्या होते हैं? बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, प्रोटीन्स होते हैं। Enzymes, enzymes are proteins in nature, okay, option one आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है human heart is enclosed in pericardium, pleura, conjunctiva या नन। जो हार्ट होता है एनक्लोज होता है किसमें? पेरिकार्डियम, ऑप्शन जो है वन राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है Hatch Waxman act is related to generic drug, over the counter drug, dangerous drug या बैन ड्रग, ओके। तो इसका answer option one generic drug हो जाएगा। नेक्स्ट है cetyl trimethyl ammonium bromide, C TAB होता है, cetyl trimethyl ammonium bromide is which type of surfactant. तो कौन से टाइप का है ये? कटायनिक, अनायनिक, नॉन आयोनिक या एम्फोलिटिक? ये आपको बताना है किस टाइप का सर्फेक्टेंट है ये। तो ये जो होता है कटायनिक होता है। देखिए कटायनिक में एक तो आपका आता है नाम सेट्रीमाइड का नाम आता है, ये भी बहुत बार आता है। सेट्रीमाइड जो होता है कटायनिक होता है। एक आपका ये सी टैब आपने देख लिया, सिटाइल ट्राई मिथाइल अमोनियम ब्रोमाइड, ठीक है, ये दो नाम आपने याद रखने हैं, ये किस में आते हैं? कटायनिक में आते हैं, ओके। नेक्स्ट आपका है varicella vaccine is given for the prevention of which of the following disease. Varicella vaccine जो है कौन सी डिजीज की प्रिवेंशन के लिए देंगे? Chicken pox, cervical cancer, hepatitis या ट्यूबरकुलोसिस। तो ये देते हैं किसके लिए? ऑप्शन वन चिकन पॉक्स के लिए देते हैं। चिकन पॉक्स के लिए क्या देते हैं ये? वेरिसिला वैक्सीन। इसका पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म होता है वेरिसिला जूस्टर वायरस होता है, okay. Next swelling factor for isabgol seed is, ठीक है, इसबगोल सीड का जो स्वेलिंग फैक्टर होता है वो कितना है? Two to six, six to ten, ten to fourteen या फोर्टीन टू एटीन। तो ये ऑप्शन थ्री हो जाएगा, टेन टू फोर्टीन होता है, ओके। क्वेश्चन आपका नेक्स्ट है सोडियम फ्लोराइड इज ए. देखिए dentifrices, D G I T agent, antiemetic, antibiotic. Sodium fluoride जो होता है आपका क्या होता है? एंटी केरीज एजेंट होता है। एंटी डेंटल केरीज जो होता है उसको प्रिवेंट करने के लिए यूज़ करते हैं, एंटी केरीज एजेंट होता है, डेंट्रीफाइसिस में इसको यूज़ करते हैं। एक तो सोडियम फ्लोराइड और स्टेनस फ्लोराइड, तो दोनों फ्लोराइड क्या होते हैं? एंटी केरीज होते हैं। लेकिन आपसे बिल्कुल सिंपल सुपरफिशियली ऊपर से एक क्वेश्चन पूछा है तो ये बिल्कुल डेंट्रीफाइसिस में ही आता है, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा आपका, ओके। नेक्स्ट है आपका टर्म एनाल्जेसिक मीन्स। बिल्कुल सिंपल, एनाल्जेसिक का मतलब क्या होता है? सिंपल है, पेन किलर्स होते हैं जो एनाल्जेसिक्स होते हैं। ऑप्शन जो है आपका ए हो जाएगा, पेन किलर, ओके। नेक्स्ट है in the following pertain term cardiac. देखिए कार्डिक वर्ड जो होता है वो हम यूज़ करते हैं हार्ट के लिए, जैसे पेरिकार्डियम जो मेम्ब्रेन हो जाती है, तो कार्डियक वर्ड जो होता है हार्ट से रिलेटेड है, हार्ट के लिए यूज़ करते हैं। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। नेक्स्ट है anaphylaxis reaction is due to which antibody.
I G A, I G E, I G M या आई जी जी, ठीक है। एनाफाइलैक्सिस रिएक्शन होती है कौन सी एंटीबॉडीज़ की वजह से होती है, तो ये होती है आपकी I G E, option B right हो जाएगा, आई जी ई आपने याद रखना है। नेक्स्ट है इमिप्रामिन इज यूज्ड एज। देखिए इमिप्रामिन किस में आता है, देखिए tranquilliser, anti convulsant, anti depressants, analeptic. ये आपका एंटी डिप्रेसेंट्स ड्रग में टी सी एस जो आप पढ़ते हैं, ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट्स जो आप लोग पढ़ते हैं, उसमें आप पढ़ते हैं इमिप्रामिन, डेसीप्रामिन, क्लोमिप्रामिन, ट्रिमिप्रामिन, ये सब ड्रग्स आती हैं, तो आपका इमिप्रामिन जो है एंटी डिप्रेसेंट्स में आ जाएगा। नेक्स्ट है opium is used as. Opium क्या है, देखिए sedative, stimulant, narcotic analgesic, diaphoretic. Opium जो है ये आपका हो जाएगा narcotic analgesic, option C. Next है chemical name, IUPAC name chloroquine का आपसे पूछा है। देखिए क्लोरोक्विन जो होता है एंटी मलेरियल ड्रग में आप लोग पढ़ते हैं chloroquine, four amino quinoline derivative होता है आपका, क्या होता है, फोर अमीनो क्विनोलिन डेरिवेटिव होता है क्लोरोक्विन, ओके। और ड्रग ऑफ चॉइस होता है फॉर द, जो प्रेगनेंसी में मलेरिया होता है उसके लिए ये जो है ड्रग ऑफ चॉइस होता है क्लोरोक्विन, ओके। तो आपसे इसका आईयूपीएसी नेम पूछा है, तो ऑप्शंस देखिए इसके, देखिए ऑप्शंस में है four four diethyl amino one methyl butyl amino seven chloroquinoline. देखिए फोर अमीनो क्विनोलिन, क्विनोलिन आपने पढ़ा हुआ है क्लासिफिकेशन, तो उससे आप सब पता लग जाएगा, ऑप्शन ए ही आपका राइट हो जाएगा, फोर अमीनो क्विनोलिन। मतलब इतना बड़ा हमें कुछ याद करने की जरूरत नहीं है, सिंपल क्लासिफिकेशन भी अगर हमें याद है तो हमारा क्वेश्चन बन निकल के आ जाता है, ओके। ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। Next Rotosort is a, options देख लीजिए, it is a tablet making machine, it is a vapour inhalation process, it is a size reduction machine, या it is a capsule checking machine and sort out the filled and unfilled capsules, ठीक है। तो रोटोसोर्ट जो होता है ये क्या होता है, capsule checking machine which sort out filled and unfilled capsule, option D आपका राइट हो जाएगा, ओके। नेक्स्ट है in dry heat sterilization object is heated है। तो ड्राई हीट स्टरलाइजेशन जो है उसमें ऑब्जेक्ट को हीट करते हैं किस पे, देखिए इसमें ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में 160 डिग्री सेल्सियस, फोर ऑप्शंस में देखिए आपका टू आर दिया हुआ है, टू आर आपका आंसर हो जाएगा, ऑप्शन डी राइट हो जाएगा, ओके। ड्राई हीट स्टरलाइजेशन में हॉट एयर ओवन यूज़ करते हैं, ओके। नेक्स्ट है आपका barrier creams are used to, तो बैरियर क्रीम्स यूज करते हैं, ऑप्शन बी हो जाएगा protect the skin from industrial chemical and UV rays, okay. Next है पर्पस ऑफ टेबलेट सब कोटिंग, ठीक है, जो, अ, सब कोटिंग, अ, होती है उसका पर्पस पूछा आपसे क्या होता है। देखिए it is given to increase the bulkiness and to rectify the corrugated surface on the tablet surface, तो ऑप्शन बी ही आपका फर्स्ट ऑप्शन ही राइट हो जाएगा। सब कोटिंग का जो पर्पस होता है ये क्या होता है, बल्कीनेस को इंक्रीज करने के लिए होता है, ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट है syphilis the STD caused by, देखिए सिफिलिस का कॉजेटिव ऑर्गेनिज्म आपसे पूछा है तो आपका जो सिफिलिस का ट्रिपोनिमा पलीडियम होता है, याद रखना है आपने, सिफिलिस का पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म क्या होता है, ट्रिपोनिमा पलीडियम। ऑप्शन सी आपका राइट हो जाएगा। सिफिलिस का क्या हो जाएगा, ट्रिपोनिमा पलीडियम। ओके, डिजीज और उनके पॉजिटिव ऑर्गेनिज्म काफ़ी इंपॉर्टेंट है, डायरेक्ट एक क्वेश्चन तो बन जाता है इनके ऊपर, तो आपको ये सारे ही पता होने चाहिए। नेक्स्ट है मैच द फॉलोइंग। देखिए आपको इधर ये विटामिन्स दिए हुए हैं और विटामिन्स इधर तो देखिए विटामिन इस टाइप से इनके नाम कॉमन नेम्स दिए हुए हैं, ठीक है। देखिए बी वन को क्या बोलते हैं, थायमिन बोलते हैं, आपको पता है, तो वन का आपका डी हो जाएगा। ओके, आ, मतलब कि डी का वन हो जाएगा। ओके, डी का वन, ठीक है, D B one thiamine. B two आपको पता है राइबोफ्लेविन होता है, ए का हो जाएगा टू, ठीक है। साइनोकोबालामिन आपका आ, कौन सा होता है, बी ट्वेल्व। देखिए अगर आप इसमें इस टाइप के क्वेश्चंस में आपको एक या दो ऑप्शन आते हैं ना तो भी आपका आंसर निकल के आ जाता है। देखिए जैसे कि आपको ए का पता है कि आ, क्या बताया मैंने, विटामिन बी वन थायमिन, तो डी का हमने वन देखा था, डी का वन देखा, तो डी का वन आपको दो ऑप्शन में ए और बी में, तो सी और डी ऑप्शन आप काट देंगे, है ना। और बी टू राइबो राइबोफ्लेविन आपको पता है, तो ए का फाइव जो है आपको ऑप्शन ए बच जाएगा, बाकी ये बी भी काट देंगे आप, है ना। तो अगर आपको एक या दो पता होते हैं ना तो इस टाइप के जो क्वेश्चन है वो निकल के आ जाते हैं। बाकी इसमें बी का साइनोकोबालामिन विटामिन बी ट्वेल्व होता है, हमें पता है। और जो आपका नेफ्थोक्विनोन है ये, ये आपका होता है विटामिन के, और थायमिन का हमारा हो गया, और विटामिन बी सिक्स आप, आपका पायरिडॉक्सिन होता है। ऑप्शन जो है ए राइट हो जाएगा। नेक्स्ट आपका क्वेश्चन है कलर ऑफ कोल्चिकम कोरम, तो ये देख लेना इसका कलर जो होता है ये आपका yellow brown, option C right हो जाएगा। ऑप्शन है इन डायबिटिक कीटोएसिडोसिस गिवन। देखिए डायबिटिक कीटोएसिडोसिस में क्या देंगे, देखिए इसका आंसर हो जाएगा आपका option A regular crystalline zinc insulin. Okay, next देखिए which is an example of cationic surfactant. देखिए कटायनिक सर्फेक्टेंट का एग्जांपल आपने बताना है, इसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में देना है। ऑप्शन देख लीजिए, benzalkonium chloride, polysorbate eighty, sodium lauryl sulphate, sorbitan sorbitol monooleate. ठीक है, कटायनिक सर्फेक्टेंट के दो एग्जांपल हमने एक तो सेट्रीमाइड देखा, एक क्या देखा सिटाइल ट्राई मिथाइल अमोनियम ब्रोमाइड देख लिया, दो एग्जांपल देख लिया। तीसरा एग्जांपल है इस ऑप्शंस में है, वो आपको कमेंट करके बताना है। इस वीडियो में इतना है, अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना, चैनल पर नहीं है तो मेरे आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you.